आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उपरिव्यय लागत नियंत्रण, ओवरहेड कॉस्ट कंट्रोल। तो उपरिव्यय का अर्थ और परिभाषा पहले देख लेते हैं। किसी वस्तु के उत्पादन में अथवा उत्पादन की गई सेवा के संबंध में अनेक व्यय ऐसे होते हैं जिनका उत्पादित वस्तु या प्रदान की गई सेवा अथवा उपकार्य विशेष से सीधा संबंध नहीं होता है। तो ऐसे व्यय उत्पादन के लिए सामूहिक रूप से किए जाते हैं तथा किसी कार्य विशेष या लागत केंद्र से संबंधित नहीं होते। ये व्यय अनेक कार्यों अथवा लागत केंद्रों से संबंधित होते हैं, तो ऐसे व्ययों को उपरिव्यय कहते हैं। इस आधार पर अप्रत्यक्ष सामग्री की लागत, अप्रत्यक्ष श्रम की लागत तथा अन्य अप्रत्यक्ष व्ययों को उपरिव्यय कहा जाता है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो किसी वस्तु की कुल लागत व मूल लागत का अंतर ही उपरिव्यय लागत होती है। इन्हें पूरक लागत, सप्लीमेंट्री कॉस्ट अथवा अप्रत्यक्ष लागत, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस भी कहते हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे उपरिव्ययों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ Overheads. तो उपरिव्यय लागत निर्धारण का अभिप्राय व्ययों के विशेष समूह की श्रेणी निर्धारित करने की प्रक्रिया से है, जिसके अनुसार उपरिव्ययों का वर्गीकरण किया जाता है। उपरिव्ययों का वर्गीकरण अनेक प्रकार से किया जा सकता है। ये तो उद्योग और संस्था के आकार, प्रकार और लागत लेखांकन के उद्देश्यों पर निर्भर करता है कि इनका वर्गीकरण किस तरह से किया जाए। मुख्य रूप से इनका वर्गीकरण जो है वो इस तरह से किया जा सकता है। पहला है क्रियाशीलता के अनुसार, अकॉर्डिंग टू फंक्शन। दूसरा है परिवर्तनशीलता या प्रकृति या आचरण के अनुसार, यानी कि अकॉर्डिंग टू वेरिएबिलिटी और नेचर और बिहेवियर। तीसरा है नियंत्रण के अनुसार, अकॉर्डिंग टू कंट्रोलेबिलिटी। और चौथा है सामान्यतया के अनुसार, सामान्यता के अनुसार, अकॉर्डिंग टू नॉर्मेल्सी। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे अकॉर्डिंग टू फंक्शंस, क्रियाशीलता के अनुसार उपरिव्ययों का वर्गीकरण किस तरह से किया जाएगा। तो इसके लिए बता रखा है आपको कि क्रियाशीलता के आधार पे कुछ समूहों में वर्गीकृत किया गया है उपरिव्ययों को। पहला है कारखाना उपरिव्यय, फैक्ट्री Overheads.
उसको वर्क्स ओवरहेड भी कहा जा सकता है या प्रोडक्शन ओवरहेड या मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड भी कहते हैं कारखाना उपरिव्यय को। दूसरा है कार्यालय उपरिव्यय, ऑफिस ओवरहेड, उसको प्रशासन उपरिव्यय यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड या एस्टेब्लिशमेंट ओवरहेड भी कहते हैं। तीसरा है विक्रय उपरिव्यय, सेलिंग ओवरहेड्स, और चौथा है वितरण उपरिव्यय यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स। तो सबसे पहले हम देखेंगे कारखाना उपरिव्यय, वर्क्स ओवरहेड। तो इसके अंतर्गत वे समस्त अप्रत्यक्ष व्यय सम्मिलित किए जाते हैं जो एक कारखाने के अंतर्गत वस्तु निर्माण के आदेश प्राप्त होने से लेकर निर्माण कार्य पूरा होने तक किए जाते हैं। तो इसके अंतर्गत वो सारे अप्रत्यक्ष व्यय सम्मिलित किए जाते हैं जो निर्माण संचालन से संबंधित होते हैं। दूसरे शब्दों में अगर कहें तो ये किसी संस्था के उत्पादन विभाग या लागत केंद्र के संचालन हेतु व्यय की गई लागत होती है। इसके उदाहरण अगर हम लें तो कह सकते हैं कारखाने का किराया तथा दर, कारखाने में प्रकाश शक्ति, ईंधन आदि का व्यय, कारखाने के छोटे औजार आदि, कारखाने के भवन का डेप्रिसिएशन, बीमा तथा मरम्मत व्यय, संयंत्र तथा मशीन का डेप्रिसिएशन, बीमा तथा मरम्मत व्यय, कारखाने के मैनेजर का वेतन, तकनीकी संचालकों का पारिश्रमिक, अप्रत्यक्ष श्रमिकों का पारिश्रमिक, अप्रत्यक्ष सामग्री तथा जैसे कपास, तेल, ग्रीस, बोल्ट, नट, संग्रहालय, स्टोर्स एक्सपेंसेस, सामान्य कार्यहीन समय की लागत, अवकाश का वेतन, अधि समय का पारिश्रमिक, सामग्री की साधारण हानि, श्रमिकों का अधिलाभांश तथा उन्हें दी गई अन्य सुविधाएँ, सामग्री क्रय विभाग संबंधी व्यय, कारखाने के नए कर्मचारियों के प्रशिक्षण पर व्यय, कारखाने की स्टेशनरी, टेलीफोन पर व्यय, प्रयोगशाला व अनुसंधान संबंधी व्यय, उत्पादन संबंधी निरीक्षण तथा पर्यवेक्षण व्यय, श्रम कल्याण संबंधी व्यय, ये सारे जो व्यय हैं वो फैक्ट्री ओवरहेड में शामिल होते हैं। अब इसके बाद दूसरा है कार्यालय एवं प्रशासन उपरिव्यय, ऑफिस और एस्टेब्लिशमेंट ओवरहेड। तो इसके अंतर्गत वो सारे अप्रत्यक्ष व्यय सम्मिलित किए जाते हैं जो व्यवस्था, प्रशासन तथा नियंत्रण संबंधी नीति निर्धारण हेतु किए जाते हैं। सरल शब्दों में अगर हम कहें तो इसमें प्रशासनिक कार्यालय द्वारा किए गए समस्त व्यय सम्मिलित होते हैं। इसके अंतर्गत सामान्य प्रकृति के व्यय सम्मिलित होते हैं। इनका प्रत्यक्ष रूप से अनुसंधान, विकास, निर्माण कार्य, विक्रय तथा वितरण आदि क्रियाओं से संबंध नहीं होता। प्रशासन उपरिव्यय के कुछ एग्जाम्पल जो हैं वो इस तरह से हैं। कार्यालय का किराया तथा दर, कार्यालय के प्रकाश सफाई आदि के व्यय, कार्यालय के प्रबंध तथा कर्मचारियों का वेतन, कार्यालय के भवन का बीमा, डेप्रिसिएशन तथा मरम्मत, कार्यालय के फर्नीचर का डेप्रिसिएशन तथा मरम्मत, डाक व्यय तथा टेलीफोन, कार्यालय में प्रयुक्त स्टेशनरी की छपाई आदि के व्यय, कार्यालय को वातानुकूल रखने के व्यय, प्रबंध संचालकों तथा अन्य संचालकों का पारिश्रमिक, audit fees, legal expenses, machine का किराया, वित्तीय तथा बैंक व्यय, ये सारे जो एक्सपेंसेस हैं वो कार्यालय एवं प्रशासन उपरिव्यय में शामिल किए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है विक्रय उपरिव्यय, सेलिंग ओवरहेड। तो इसके अंतर्गत वे समस्त अप्रत्यक्ष व्यय सम्मिलित किए जाते हैं जो आदेशों को प्राप्त करने वाले ग्राहकों को बनाए रखने के लिए किए जाते हैं। ये विक्रय संवर्धन और ग्राहकों को बनाए रखने की लागत होती है। इसके कुछ एग्जाम्पल इस तरह से हैं। विक्रय कार्यालय व्यय, विक्रय प्रतिनिधियों का वेतन तथा कमीशन, विक्रय यात्री व्यय, विज्ञापन तथा वस्तु प्रदर्शन व्यय, मूल्य सूची नमूने तथा अन्य उपहार, अप्राप्य ऋण की सामान्य राशि, विक्रय संबंधी कानूनी व्यय, विक्रय संबंधी डाक, टेलीफोन, स्टेशनरी आदि के व्यय, विक्रय एजेंसी के व्यय, टेंडर तथा मूल्य अनुमान लगाने संबंधी व्यय और बाजार अनुसंधान व्यय। ये सारे जो एक्सपेंसेस हैं वो विक्रय उपरिव्यय में शामिल किए जाएंगे। इसके बाद लास्ट है वितरण उपरिव्यय, डिस्ट्रीब्यूशन Overheads. तो डिस्ट्रीब्यूशन Overheads के अंतर्गत वे समस्त अप्रत्यक्ष व्यय सम्मिलित किए जाते हैं जो निर्मित वस्तु को गोदाम में रखने से लेकर ग्राहकों तक वितरित करने में होते हैं। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो इसके अंतर्गत वे समस्त व्यय सम्मिलित किए जाते हैं जो आदेशों के निष्पादन से संबंधित होते हैं। इसके एग्जाम्पल इस तरह से हैं। गोदाम का किराया और डेप्रिसिएशन, गोदाम के कर्मचारियों का वेतन, माल का मार्ग बीमा, सुपुर्दगी वाहनों के व्यय, विशेष पैकिंग व्यय तथा पैकिंग सामग्री, गोदाम में रखे निर्मित माल की हानि, माल की बिक्री पर ढुलाई तथा गाड़ी भाड़ा, मार्ग में माल की हानि लॉस इन ट्रांजिट और खाली डिब्बों व अन्य पैकिंग सामान की मरम्मत तथा सुधराई के जो व्यय होते हैं वो सारे। तो ये सारे जो खर्चे हैं वो वितरण उपरिव्यय में, डिस्ट्रीब्यूशन Overheads में शामिल किए जाते हैं। तो इस तरह से क्रियाशीलता के अनुसार इस तरह से हम Overheads का विभाजन कर सकते हैं।